बिसी से एक नई खबर लेकर यहां पर आया है कि बिसी से चाहता है कि जो रोई सर्म है विराट कोली है और जो हमारे कोच है दाहुल ड्रेविड उन तीनों के साथ मिलके बिसी से अभी यहां पर वापिस से टीम के ऊपर बातचीत करेगी तो यह काफी अंद्रूनी खबर निक सब्सक्राइब यहां पर निकल के यह आती है कि इंडियन टीम का फ्यूचर से खुदी खराब कर रहे थी इतनी दिनों से जो सिलेक्टर्स थे यहां पर ऐसे से प्लेयर सिलेक्ट कर रहे था न मैचस के लिए यहां तो वह एज से जादा हो गया फिर वह अन्वीट है यहां तो बैठाओं यार्ट करने वाला जन्वरी के टाइम पर बैठाओं तो वह करने दो तो उसको साधी वादी घुमने उने दो पाई पाई चेमेने कब ब्रेक लेने दो उसके बाद बंदा आएगा रिटरं तब देखा जाएगा तब तक नहीं जो चांस है सो उसको चांस दोता है नहीं भाई हम इतो केल राहूल को वाइस केपनेर मनाके खेलाना है यहां पर अब इसकर में तो ऐसा होता है को यह दो तीन यहां पर पर चीजए कायए वर्याट को लिए उसका का वूंड्हिन एक जाने मौई खेला हगा करेंगे अब चिसर्म और दूरा रहेगा डूए मौन जरेट और वहार को इमसीं ने ौरब्रों और यहां पर बहुती बढ़िया तरीके से ली जाएगी यहां पर एक दूसरे की आप समझ लाओ एक दूसरे कैसी ली जाएगी क्योंकि रोहिष सर्मा ने यहां पर सीधा यहां पर कल के जो फ्रेस्ट कॉंफरेंस में बोल दिया था कि इंडियन टीम के लिए अभी यहां पर बड़ी मुसीबत क्या है वो है अन्फिट प्लेयर जो प्लेयर आधा फिट है उसको यहां पर भेज देते हो मैच खेलने के लिए कंट्री को रिप्रेसेंट करने के लिए रोहिष सर्मा ने यह भी बात बोला कि भेज रहे हो तो भाई पूरे फिट प्लेयर को भेजो यहां अकेला कैप्टन कुछ नहीं कर सकता है कुछ भी नहीं कर सकता है वह किसमत खराब थी कि इंजर्ड होगे नहीं तो वह मतलब जो गुस्से में आया था जो फोड़ने के लिए था वह फोड़ देता उसके बाद यहां पर एक और बात करूं मोहमद सीराज के बारे में तो मोह चीज समझनी आती कि इंग्लेंड के बॉलर्स को देख लो वह बैटिंग भी बहुत अच्छा कर लेते हैं अस्ट्रेलिया का बॉलर्स को देख लो लो मार देते हैं मतलब कोई को एक दो नहीं चलता है बाकी सब मार देते हैं और भी बहुत सरे टीम है साओथ अफ्रीकन सब्सक्राइब कर देख लो यहां पर मुहमद शिराज के पास इतने अच्छी बैटिंग थी इतना स्लोब बॉल डाल रहा तो देख के मार सकता दबट वह अंधी की तरह घुमा रहा था तो उसके वाज़से हम लोग यहां पर मैं सदमे में था मैंने बोला थे कि मैं वीडि सब्सक्राइब करना कभी नहीं चोड़ेंगे और बस हाँ अब यहां पर अच्छे तरीके से सिलेक्शन करनी पड़ेगी तो आयोप आपको यहां पर समझ आए हुआ कि क्या अभी फैसला लेने वाले तो देखते आए और क्या होते